ब्रमाजी ने नारद को संपूर शिव कता सुनाने शुरू करी नारद ये वही शिव महापुराण है जो स्वयम बगबान शिव से भाशित है शिव के मुख से भाश से है वही तुने सुना रहा हूँ इस गाथा को सुनने वाले मनन करने वाले चंतन करने वाले किसी भी रूप पे सुनने वाले लोग शिव लोग को जाते हैं और शिव पद के अधिकारी होते हैं शोपरयान में माईक लगाना ज्यादा दूर तक सुनाना ज्यादा लोगों को बुला करके इस कथा को सरबड कराना ज्यादा लोगों तक इस कथा को पहुचाना इस कथा को हर विक्ति को सुनाना कोई धर्मात्मा हो तो भी सुनाना कोई साधू हो तो भी सुनाना कोई अच्छा विक्ती हो तो भी सुनाना और जरा ध्यान से समझना कोई नास्तिक हो या आस्तिक दोनों को सुनाना जिकि किसी भी रूप में अगर ये कान में पड़ गई तो उसे मोक्ष बलेगा उसे शुपत मिलेगा उसे शुप भक्ती की करपा से पगवान शुप का आशिरवाद मिलेगा क्योंकि इसका नाम सुरती है सुरतम्हर दिपापानी आरोग्यम्दन प्रक्षती इससे धन बढ़ता है बैभो बढ़ता है संपनता बढ़ती है घर में सुख और शंती आती है हाँ? बैभो बढ़ता है कलह समाप्त होती है रोग समाप्त होता है सारीरिक सुख मिलता है और और वो सब कुछ प्राप्त होता है जो आप पाना चाहते नारद वही श्युमाहापुरार तबे सुनाूगा शुम्राध के महिमा के बाद बाबा ने रुद्राक्ष की महिमा बताई है रुद्राक्ष वो फल है रुद्राक्ष वो जो एक इसे वस्तू कहना इससे स्सामगद्शी कहना शुचे स्हुमापुरान कहती हैं त्रॉप्स्वयम भगबाण शुममापुरान में जटता गया है जुद्राक्ष किस्पर्शप kicking द्रा São direct को चुन हो जुद्राक्ष को साथ रखना मानुबाबा गौसा रखना है शो महापुरान में बाबा ने रुद्राक्ष की कम्प्लीट महिमा बताई है मूलतहा 14 प्रकार के रुद्राक्ष बताए बाबा ने वैसे 24 प्रकार के रुद्राक्ष पाए जाते है निम्नस्तंग स्रेणी के उत्तम स्रेणी के और मद्यम स्रेणी के रुद्राक्ष बताए बाबाने जो रुद्राक्ष प्राकृतिक रूप से सुन्दर और स्वक्ष होते हैं निर्मल होते हैं और देखने में दिब लगते हैं वो उत्तम स्रेवीं के है और जिन रुद्राक्षों में प्राकरतिक छेद नहीं होता वो रुद्राक्ष जिन में मनुस्त के द्वारा छेद किया जाए वो मत्यम स्रेवीं के रुद्राक्ष माने जाते है जो रुद्राक्ष जिन में कीड़े लग गए है गुन गये है तूट गये है खराब हो गये है उनको निम्ल शेनी का रुद्राक्ष माना गया है रुद्राक्ष बद्राक्ष और इंद्राक्ष इनकी तीन शेनिया है और पुरुद्राक्ष किसी भी प्रकार का क्यों नहों पुरुद्राक्ष जन्मानस को ततकाल लाब पहुचाता है ऐसा श्यू महापुरान कहती है जिन लोगों को बहुत क्रोध हाता हो तेरा ध्यान से समझना इनको बहुत क्रोध हाता हो जिनका क्रोध शांत नहीं होता हो जिनके जिनकी क्रोध की वज़े से जिनकी जिनकी बहुत सारा अंटसंट बोलने की वज़े से बड़े रिस्ते खड़ाब हो रहे हो उनके जीवन में सबसे बड़ी तकलीफ यही हो कि वो अपने कुरोध को और अपने आपको सैयमित नहीं कर पा रहे हैं क्या करें? रुद्राक्ष लीजे बहुत सारे एक तामी का बड़ा बर्तन रखिए उनके लिए जिसमें उसमें जल पिएंगे और उसमें 30% रुद्राक्ष भर दीजे और फिर जल भरिए उसी जल से उनको दीजे उन्हें पीने के लिए ऐसा 31 दिन करने के बाद उनका कुरोध पूरी तरह से शान्त हो चुगा होगा आप देखेंगे मानो भगवान शिवकी कुछ ऐसी कृपा हुई है कि अब वो वैसे रहे ही नहीं जैसे थे कोई दुष्ट हो किसी की बुद्धी निर्मल नहीं हो किसी का मन शान्त नहीं हो किसी का विवेक अच्छा काम नहीं करता हो किसी की एगाकरता अच्छी नहीं हो किसी के दिमाग में कोई खुरापात रहता हो कुछ उल्टी सीधी चीजों में दिमाग लगता हो डिप्रेशन हो मानसिक अशान्ती हो या बहुत परिशान हो किसी भी बात को ले करके खुप सारे रुद्राक्ष लीजे और तामरबर के बरतन में पात्र में रखकरके उसमें जल डाल करके निरंतर पीने से आपकी यह सारी क कि सारी समस्यास माप्त हो जाएंगे कि कहते ही 370 रुद्राक्षों का मुकुट बनाकर निरंतर पहने वाले वक्ति को राजस सुपद प्राप्त होता है कि ऐसा श्यों महाप्पुरान कहते है कि सिद्धों को 1100 रुद्राक्ष पहनने चाहिए संतों को महात्माओं को अमलात्माओं को जो यतीमनी है उनको 550 रुद्राक्ष पहनने चाहिए सामानने लोगों को एक तीन पाच या सात मालाएं पहनने चाहिए ऐसा श्यों महापुरान कहते है एक मुखी से लेकर के चौदा मुखी के लिए पूरा का पूरा बरतांत बताया है श्यो महापुराण में श्यो महापुराण में नारद को ब्रम्हा जी समझाते हुए कहते हैं नारद ये रुद्राक्ष कोई केवल फल नहीं है कि रुद्राक्ष केवल एक वस्तू नहीं है कि एक स्रंगार का या केवल एक आभूशिड नहीं है दारत ये तो स्वयम भगवान है और ये पंचमोली है इसमें तो भगवान शिव का साख्षातवास है एक बार भगवान शिव भियोग में उर्दन करने लगे ध्यान से उठे और मानों कुछ स्मर्ण में आया इतना प्रेमा तुर हो गए इतना अधिक प्रेम और वातसल में भर गए कि उनकी आँखों से असुरुपात होने लगा और वो असुरुवों की बूंद जहां जहां गिवी नारद वहां एक ब्रक्ष बना और ये ब्रक्ष कोई और नहीं नारद ये शिवगड ही है जो बाबा की वास्तविक्ता को सम्हाल कर रखे हैं अपने अंदर